हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education G N city of Delhi की वर्कशीट नंबर 61 जो कि Class 9 के लिए सब्जेक्ट आपका Maths है। डेट है जिसकी 4 January 2022। आप अपना नेम एंड अपने क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। आज हम अपना चैप्टर क्वाड्रिलेटरल्स कंटिन्यू करेंगे। आपको पता है प्रीवियस नॉलेज क्वाड्रिलेटरल्स के अंडरस्टैंडिंग। हमने देखा कि diagonal of a parallelogram divides, एक पैरेललोग्राम का डायगोनल जो होता है उसे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करता है। आपको फिगर में भी दिख रहा है ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और ए सी इसका डायगोनल है, और ए बी सी यानी ए बी सी ये वाला जो ट्रायंगल है वो सी डी ए के कॉन्ग्रुएंस है। A B C and C D A congruent triangles है। And then adjacent side angles of A B C and C D A are always equal. जो एडजेसेंट साइड है जैसे ए डी और बी सी ये दोनों इक्वल होगी, सी डी और ए बी ये दोनों इक्वल होगी जो एडजेसेंट साइड है। यहाँ पे बता रखा है ए बी और सी डी इक्वल होगी, बी सी और ए डी इक्वल होगी क्योंकि पैरेललोग्राम अपोजिट साइड्स इक्वल रहती है। एंगल बी सी ए यानी एंगल नंबर 6 और एंगल नंबर जो 5 है वो इक्वल होगा क्योंकि ये एडजेसेंट एंगल है, और एंगल नंबर 3 ऐसी और एंगल नंबर 4 इक्वल होगा, और यहाँ पे एंगल नंबर 2 और एंगल नंबर 1 भी इक्वल होगा क्योंकि पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स इक्वल रहती है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रखे हैं एक क्वाड्रिलेटर में both pair of opposite sides are equal then it's a parallelogram, यानी बोथ पेयर ऑफ जो अपोजिट साइड होती है वो इक्वल होती है तभी ये पैरेललोग्राम है। यहाँ पे एक क्वाड्रिलेटर दे रखा है पी क्यू आर एस, जिसमें पी क्यू जो है वो आर एस के इक्वल है और क्यू आर जो है वो पी एस के इक्वल है। Then quadrilateral P Q R S is a parallelogram, तो हम कह सकते हैं ये वाली इससे इक्वल है और ये वाली इससे इक्वल है, तो ये पैरेललोग्राम है क्योंकि अपोजिट साइड्स इक्वल होनी चाहिए। सेकंड में बता रखा है कि in a quadrilateral if opposite sides are equal then it is a parallelogram. अगर क्वाड्रिलेटर में अपोजिट एंगल है वो इक्वल है तब भी वो हमारा पैरेललोग्राम होगा। जैसे यहाँ पे क्वाड्रिलेटर दे रखा है एम एन ओ पी, जिसमें एम एन ओ जो है, एम एन ओ यानी ये वाला एंगल नंबर 1 जो है वो हमारा एंगल नंबर 2 के इक्वल होगा, और पी एम एन यानी एंगल नंबर 3 जो है वो एंगल नंबर 4 के इक्वल होगा। देन हम कह सकते हैं एम एन ओ पी भी हमारा पैरेललोग्राम है। अब इसी पर बेस पे बहुत इजी प्रैक्टिस क्वेश्चन है, हम आपको फिगर देखते करना है तो इसे देख के करेंगे हम। Fill in the blanks with correct answer, तो आपको करेक्ट आंसर के साथ आपको ई एफ जी एच ये पूरा एक पैरेललोग्राम दे रखा है। आपको ई एफ एच यानी ई एफ एच ये एक ट्रायंगल दे रखा है जो किसके कॉन्ग्रुएंस होगा, तो क्या बचा हमारा यहाँ पे आप देखिए जी बचा, एफ बचा, एच, तो हमें बीच में तो एफ ही रखना होता है, तो ये हमारा आप ट्रायंगल का साइन बनाएंगे, जी लिखेंगे, एफ लिखेंगे और एच, तो triangle E F H G triangle G F H के इक्वल होगा। ई एफ, अब आप देखिए यहाँ पे इसे हम रफ करते हैं, ये हमारा हो गया। अब हमारा ई एफ है तो ये किसके इक्वल है, एच जी के इक्वल है, तो आप यहाँ पे एच जी लिखेंगे। फिर एफ जी, एफ जी किसके इक्वल है, ई एच के इक्वल है, तो आप इसमें ई एच लिखेंगे, आ, सही से लिखेंगे E H, E H. Next है एंगल एच ई एफ, यानी एच ई एफ किसके इक्वल हो, इक्वल होगा हमारा ये। तो यहाँ से हमने अभी इधर इधर करा, अभी हम यहाँ से इधर करेंगे तो ये हमारा एंगल एच जी एफ के इक्वल होगा। देन है ई एच जी, यानी यहाँ पे आप देखिए तो ये हमारा बनेगा ई, सॉरी ये हमारा बनेगा अब ई एच जी, तो ये किधर से यह बनेगा ई एफ जी, यानी ये वाला कौन सा एंगल बनेगा ई एफ जी। नेक्स्ट है ई एच एफ, यानी ई एच एफ ये वाला एंगल बन रहा है हमारा। अब यहाँ पे कौन बनेगा एच एफ जी, तो आप यहाँ पे लिखेंगे एच एफ जी। देन बन रहा है जी एफ जी एच एफ, यानी जी कहाँ पे हमारा, यहाँ पे जी एच और ये हमारा बन रहा है एफ, तो ये हमारा कौन सा बनेगा, इधर कौन सा बनेगा, तो यहाँ हमारे बन जाएगा एफ एच ई। तो अब ये बन रखा है जी एच एफ और हमारा इधर क्या बनेगा एफ एच ई, यानी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल हमारा इक्वल होगा। तो आप इसे अच्छे से लिख लेंगे। ये ये हमारा एक बार मैं और बताती हूँ, triangle E F H triangle G F H के इक्वल होगा। ई एफ हमारा एच जी के, एफ जी हमारा ई एच के, एंगल एच ई एफ हमारा एच जी एफ के और angle E G E H H E H G हमारा ई एफ जी के, एंगल ई एच एफ हमारा एफ एच एफ जी के और एंगल जी एच एफ हमारा एफ एच ई से। तो आप इसे अच्छे से लिख लेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.